नमस्कार वन इंडिया हिंदी में आपका स्वागत है मैं हूराज का और इसा के पूरी शहर में प्रसिद्ध जगनाथ मंदिर हिंदु धर्म के लोगों के लिए बेहत खास महत्व रखता है सुमवार से भक्तों के लिए समंदिर के कपाट खुल गए है इसे बीचे एक अठारा वर्श कलाकार दिलिप महरारा ने पूरी के जगनाथ मंदिर का एक मिनियेचर वर्जन बनाया है गंजम जिले के बहरामपूर के रहने वाले दिलिप ने इसके बारे में बात करते हुए बताया कि कलाकरिती को बनाने में उन्हें डेर महीने का समय लगा है युवा कलाकार ने मंदिर की संरचना को सठीक अगुपात में बनाया है लकडी से तयार की गई जगनात मंदिर की प्रतिक्रिती 5.5 इंच उची है इसकी लंबाई 12 इंच और चोड़ाई 9 इंच है दिलिप महराना ने इस्थापत्य सनरचना को सठीक अनुपात में बना कर मंदिर के विवरन को बेहत महत वतिया है उनके इस आर्ट को देखकर लोग भी हैरान हो रहे हैं जगनात मंदिर का एक पूरा रेप्लिका बनाया हूँ लकडी से इसके हाइट है 5.5 इंच से लेंध है 12 इंच और विट थे 9 इंच इसके अंदर दस से ज्यादा चोटे-शोटे मंदिर भी है जैसे कि बिमला का मंदिर, शूर्य देप का मंदिर, गनेजी का का मंदिर, महलक्षमी का मंदिर और आडपमマンडप, स्चान मंडप चार द्वार है कि यह मंदिर मनें बनाने के बाद मैंने सोचा कि इसका दो उसको है इसको मने बनाया हूं एक हमारे देश के प्राधाम मंत्री नरंद्र मोदी जी को मैंने देने के लिए मौधिजी ने इलेक्षन केम्पेंग भी पूरी जिले से भी पूरी जिले में से स्टार्ट किया था उनको देना में एक मंदिर चाहता हूँ और हमारे राज्ये के मुख्य मंद्री नभिन पटनाइक उनको एक गेप्ट देना में लिए मंदिर परिशर में दस से जादा क्रितियों को प्रधान मंद्री नरेंद्र बोधी और मुख्य मंद्री नवीन पटनायक को बहर स्वरूप देने की इच्छा रखते हैं दिले पहराना ने इससे पहले भगवान राम का एक मंदिर और एक इंच की देवी दुर्गा की मूर्ती बनाई थी जिसके लिए उन्ह क्या की साथ